हलो वेलकम टू स्टेडी क्लासेश ये चेप्टर है 15.1 प्राइक्ता का अब देखते कोशन नमबर 23 को एक खेल में एक रुपई के सिक्के को तीन बार उच्छाला जाता है और प्रतेक बार का परिणाम लिख लिया जाता है तीनों परिणाम समान होने पर अर्था तीन चीत या तीन पर प्राप्त होने पर हनीप खेल में जीट जाएगा अन्य था वो हाड जाएगा हनीप के खेल में हाड जाने की प्राइक्ता परिकलिट कीजिए मतलब कोशन में कहा गया है कि एक खेल है उसमें एक कोईन को तीन बार उचाला जाता है तो अगर तीनों परिनाम बड़ावर आता है मतलब तीनों बार उस कोईन को उचानने पर तीनों बार हेट आएगा या फिर तीनों बार टेल आएगा अगर ऐसा होता है तो हनिप उस खेल में जीट जाएगा वो हमें ग्याद करना है तो सबसे पहले देखते हैं कि अगर एक कोईन को तीन बार उच्छाला जाए तो क्या क्या परिनाम आ सकता है तो अगर एक कोईन को तीन बार उच्छाला जाए तो तीनों बार हेड आ सकता है या फिर तीनों बार टेल आ सकता है या फिर ऐसा हो सकता है कि पहली बार और दूसरी बार head आए लेकिन तीसरी बार head आए तो टोटल कितने परिणाम निकले टोटल आठ परिणाम निकले मतलब अगर एक कोईंट को उचा लेंगे तो आठ तरह का परिणाम आ सकता है तो कोईशन में कहा गया है कि हनिक के खेल में हार जानी की प्राइकता ग्याद किजिए और कोईशन में ये भी साब साब कहा गया है कि तीनों परिणाम समान होने पर यानि अगर तीनों बार head आएगा या फिर तीनों बार tail आएगा तो हनिक जीत जाएगा और खहला जा है कि हार जानी की प्राइक्ता ग्यात कीजिए तो लिखेंगे हनिक के खेल में हार जाने की प्राइक्ता तो प्राइक्ता किसका निकाल रहे है? हारने की तो हारेंगे कब मतलब हनीप कब भारेगा जब ये 6 परिनाम आएगा तब हनीप भार जाएगा यानि 6 और टोटल कितने परिनाम है 8 तो अगर इसे 2 से कट करें तो 3 and 4 यानि 3 by 4 तो हनीप के खेल में हार जाने की प्राइकता हो गई 3 by 4 तो ये था question number 23 और answer निकला 3 by 4 ये चेप्टर था 15.1 तो अगर आप लोग अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए